हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ रीना, ये मेरा बेटा atharba. Goldi mummy channel पे आप सबको बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। पेरेंट्स आज ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट का एक इंपॉर्टेंट एक्टिविटी आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ। कैसे atharba को जीरो से हीरो बनाया और कितना मेहनत करना पड़ता है एक बच्चों की इम्प्रूवमेंट लाने के लिए, वही एक्टिविटी मैं शेयर करती हूँ। और जो मेरा पर्सनल नॉलेज है, मैं कोई थेरेपिस्ट नहीं हूँ, मैं, मैं एक स्पेशल मदर हूँ। मेरा बच्चा Autism है, सीवियर Autism था, तो उसके साथ मैं इतना ज़्यादा एक्टिविटी किया जो एक सीवियर बच्चा 80% नॉर्मल हो गया। तो आपका बच्चा भी atharba से आगे जा सकता है। तो मेरा वीडियो आप लोग फॉलो कीजिए और शुरू से लास्ट तक देखिए और एक्टिविटी कराइए। सिर्फ वीडियो देखने से बच्चे को इम्प्रूवमेंट नहीं होगा। काफ़ी पेरेंट्स ऐसे होता है इधर उधर चैनल देखता रहता है लेकिन बच्चों के साथ एक्टिविटी नहीं करता है। तो पेरेंट्स हमें वीडियो देख के कोई पर कोई से भी एक्टिविटी मिले, कोई से भी नॉलेज मिले तो वो एक्टिविटी हमें करने की ज़रूरत है। आप जितना ज़्यादा टाइम बच्चे को एक्टिविटी कराएंगे, बच्चे को दिमाग में ज़्यादा जितना ज़्यादा एक्टिविटी डालेंगे तो उसको थिंकिंग स्किल, अटेंशन, उसको ब्रेन डेवलपमेंट उतना अच्छा होगा। तो एक सीवियर बच्चा इस लेवल पे आ सकता है, तो सोचिए आपका बच्चा भी इससे आगे जा सकता है। इसलिए हर एक वीडियो फॉलो कीजिए, एक्टिविटी कराइए। और Goldi mummy channel पे मैंने स्टार्टिंग से एक्टिविटी नंबरिंग के हिसाब से अपलोड किया है, जिसमें नया वाला पेरेंट्स को सुविधा हो, उनको सोचने की ज़रूरत ना पड़े हम कहाँ से शुरू करें। एक नंबर से लेके 30 एक्टिविटी कम से कम दिन में कराइए, कम से कम 7 आवर्स दिन में एक्टिविटी बिजी, एक्टिविटी करा के बिजी रखिए। एक्टिविटी का मतलब है बच्चे को बिजी रखना, उसको thinking skill, attention, eye contact, हर एक चीज़ इम्प्रूवमेंट करना। शुरू में बच्चे कुछ नहीं करता है, बहुत बिहेवियर प्रॉब्लम होता है, बच्चा गुस्सा दिलाएगा, लेकिन आप अगर लगे रहेंगे, धीरे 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 आप टाइमिंग बढ़ाएंगे और बच्चों के साथ आप करते रहेंगे। एक दिन करेगा नहीं करेगा, 2 दिन नहीं करेगा, 10 दिन नहीं करेगा, 2 महीने नहीं करेगा, लेकिन आप अपना प्रैक्टिस जारी रखेंगे तो साल भर के अंदर आपका बच्चा आपका काबू में आ जाएगा, आपके साथ एक्टिविटी करेगा। तो देखिए कौन सा imitation स्किल, ये सेकेंड imitation स्किल है। एक फर्स्ट imitation स्किल मैंने डाला है जो सब्जी कैसे जैसे मैं रखूँगी ऐसे ही atharba रखेगा। ये imitation स्किल भी ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट ने दिया था। ऑक्यूपेशन थेरेपिस्ट का एक्टिविटी जो बच्चा जितना ज़्यादा करेगा उसको समझदारी उतना ज़्यादा बढ़ेगा। ये मेरा पर्सनल नॉलेज है, क्योंकि मैंने atharba के साथ ऑक्यूपेशन therapy ज़्यादा फॉलो किया, ज़्यादा एक्टिविटी कराया, इसलिए शायद atharba सीवियर होके भी काफ़ी समझदार हो गया, 80% समझदार हो गया मेरा बच्चा। तो आज का imitation स्किल आप लोग को लगेगा इजी, लेकिन हमारे बच्चे के लिए बहुत ही टफ होता है। तो इनको अगर हम हाथ पकड़ के रोज़ प्रैक्टिस कराएंगे तो कोई कोई पेरेंट्स ऐसे सोचता है शायद 10 दिन करा लिया तो हमारा बच्चा क्यों नहीं कर रहा है। पेरेंट्स 10 दिन में नहीं होता है, साल भी लग सकता है, 6 महीना भी लग सकता है, कोई टाइम, टाइम टेबल नहीं होता है कब तक हमारा बच्चा इम्प्रूवमेंट करेगा, लेकिन पीछे लगे रहना है। किसी का बात अगर सुनेंगे तो 3 महीना में इतना कर लेगा हमारा बच्चा, 2 महीना में इतना कर लेगा, पेरेंट्स ये गलत बात है।
कोई बच्चों की इम्प्रूवमेंट लाने की कोई टाइम टेबल नहीं होता है। हर एक बच्चे का इम्प्रूवमेंट अलग अलग टेक्निक से होता है, हर एक बच्चे का समझदारी अलग अलग होता है। लेकिन मेरे नज़र में जितना बच्चा देखा मैंने देखा ही नहीं, तीन चार महीना में या छः महीना में बच्चों को इम्प्रूवमेंट आया। माइल्ड हो, मॉडरेट हो, सीवियर हो, कम से कम चार पाँच साल बच्चों के साथ लग के अगर दबा के एक्टिविटी कराता है तब जाके बच्चों में इम्प्रूवमेंट आता है। काफ़ी लोगों से मैं देखती हूँ जो तीन चार महीना मतलब काफ़ी ऐसे होता है, बोलता रहता है छः महीना में मेरे बच्चा, पाँच महीना में मेरा बच्चा, साल भर में बच्चा इम्प्रूवमेंट आ जाता है। कोई डॉक्टर भी बोले, कोई भी बोले, ये बात आपको नहीं सुनना। अगर छः महीना बाद एक्टिविटी करके रुक जाएंगे तो आपका बच्चा वहाँ पर ही रुक जाएगा। इसलिए लगातार कम से कम फाइव इयर्स आप लोग बच्चों के साथ एक्टिविटी कराएं। फाइव इयर्स का मतलब बच्चे का ये जब फाइव इयर्स होगा तब नहीं, जब से आपको पता लगे आपका बच्चों में Autism है तब से एक्टिविटी शुरू करेंगे और तब से लेके फाइव इयर्स तक अगर आप दबा के एक्टिविटी कराएंगे तो फिर आगे जाके आपके लिए सारे काम आसान हो जाएगा। जैसे अभी atharba के साथ हुआ है, मैंने atharba को छः साल एक्टिविटी दबा के कराया, मतलब मैं अपना जी जान लगा दिया, तो अभी atharba के साथ कोई मुश्किल नहीं है और कोई एक्टिविटी करने की ज़रूरत नहीं पड़ता है। atharba के साथ कोई थेरेपी की काम नहीं होता है, सिर्फ उसके साथ पढ़ाई कराती हूँ। कभी कभार उसको थिंकिंग स्किल में थोड़ा बहुत पूछ-पाछ कर लेती हूँ, लैंग्वेज पूछ लेती हूँ, क्या हुआ स्कूल में, कौन कौन आया, किसके साथ बैठा, बस इस टाइप की। ऐसे कोई थेरेपी वाला काम atharba के साथ अभी नहीं होता है। तो ये ग्यारह महीना से भी ऊपर हो गया, साल होने वाला है atharba के साथ जब से मैं बीमार हूँ। थेरेपी वाला काम ख़त्म है। अभी atharba खुद ही कर लेता है अपना पढ़ाई वढ़ाई, थोड़ा बहुत मेरा हेल्प लेता है। जब नया नया चैप्टर आता है तब मुझे हेल्प करने की ज़रूरत पड़ता है, नॉर्मल बच्चा जैसे ही है। तो आप लोग भी मेरे बात मानिए, आप लोग भी बच्चों के साथ काम कराइए, अपना जी जान लगा दीजिए, आपका बच्चा भी atharba से आगे जाएगा। तो आज ही आज का जो imitation स्किल है बहुत ही मतलब इजी है आपके लिए, हमारे बच्चे के लिए मुश्किल है। तो शुरू में आप हाथ पकड़ के कराएंगे, ये मतलब पेंसिल और नोटबुक वाला imitation स्किल है। जैसे जैसे आप जो बनाएंगे बच्चे से ऐसे ही इमिटेशन कराना है, ऐसे ही सेम कॉपी करना है, बोलते रहना है, देखो मामा ने क्या बनाया सेम कॉपी करो। तो इसमें क्या होता है, लैंग्वेज डेवलपमेंट भी होता है, क्योंकि मामा ने क्या बनाया सेम कॉपी करो, तो सेम का मतलब धीरे धीरे आ जाता है। सेम मतलब मैंने जैसे बनाया ऐसे बच्चा भी बनाएगा। तो सेम का मतलब आप जब एक्टिविटी कराएंगे आपको बोलते रहना है, मुंह नहीं बंद रखना है। आप जितना ज़्यादा बोलेंगे बच्चे को दिमाग में उतना ज़्यादा जाएगा। तो हमें सोचता है बच्चा सुनता नहीं है, लेकिन हमारा बच्चा बाद में पता लगता है, जब इम्प्रूवमेंट आता है तब हमें पता लगता है जे नहीं हमारा बात बच्चा कैच किया था एक टाइम में, इसलिए हमारा बच्चों में इतना इम्प्रूवमेंट होता है। शुरू में मुझे लगता था मेरा बच्चा कुछ तो देखता नहीं है, सुनता नहीं है, बोलता नहीं है, समझता नहीं है, हम क्यों इतना बोलते रहे। लेकिन मेरा गले में दर्द हो जाता था, फिर भी मैं रुकता नहीं था, मैं बोलते रहती थी, बोलते रहती थी। जब atharba के साढ़े सात साल उम्र हुआ तब मुझे पता लगा जो atharba मेरे बात सुनता था लेकिन फॉलो नहीं करता था, लेकिन कान से जो हम बोलते हैं ना, कान से उनका दिमाग तक पहुंच जाता है, रिस्पॉन्स नहीं करता है, बच्चे को अटेंशन नहीं होता है। तो बोलते बोलते एक्टिविटी करते करते समझदारी जब आ जाता है तब हमें पता लग जाता है। तो आज का एक्टिविटी देख लीजिए, जैसे जैसे आप फास्ट आप standing line, sleeping line, slanting line, line से शुरू करेंगे। जैसे मैं बनाऊंगी ऐसे ही, जैसे मैंने एक स्टैंडिंग लाइन बना दूंगी। ये इजी है हमारे लिए, नॉर्मल बच्चों के लिए नो प्रॉब्लम। शायद माइल्ड बच्चा भी कर लेता है, लेकिन हमारे जैसे सीवियर बच्चे के लिए बहुत ही मुश्किल है। तो ऐसे बच्चे को क्या सिखाना है, मामा ने स्टैंडिंग लाइन लगाया। तो बच्चे जब हम ऐसे करेंगे तो atharba दूसरी तरफ देखता था और हमारा हमेशा टारगेट ऐसे रहता था बच्चे को ऐसे करके दिखाना, बेटा अगर आमने सामने बैठ के आप कराएंगे तो और भी सुविधा होगा, लेकिन शुरू में आमने सामने बैठ के कराना थोड़ा मुश्किल हो जाता है क्योंकि बच्चा भाग जाता है। इसलिए मैं शुरू में atharba को मेरे गोदी में लेके कैसे कराया था वो मैं दिखा रही हूँ। इधर आ जाओ बेटा। तो शुरू में मैंने atharba को ऐसे गोदी में लेके बैठता था और उसको आलती पलती मारा के ऐसे करके बैठा के ज़बरदस्ती मैं करती थी, क्योंकि आमने सामने का कॉन्सेप्ट मेरे बच्चे को था ही नहीं। जब भी वो सामने बैठेगा उसको मैं पकड़ा पकड़ के नहीं रखूँगी तो भाग जाता था। तो मैंने हमेशा ऐसे टारगेट रखता था, मम्मा ने सेम बनाया, स्टैंडिंग लाइन बनाया, आपको सेम कॉपी करना है। तो सेम का मतलब धीरे धीरे बच्चे को आ जाता है, साल भर में आ जाता है, एक दो महीने में नहीं आता है। और हमेशा ऐसे बोलता है स्टैंडिंग लाइन बनाया मम्मा ने, सेम बनाया। मैं इसलिए दिखा रही हूँ ऐसे करके, मेरे बच्चे के लिए ये कोई बड़ी बात नहीं है, atharba इससे भी ज़्यादा डिफिकल्ट काम कर लेता है। मैं आप लोग को इसलिए समझा रही हूँ, काफ़ी पेरेंट्स परेशान रहता है जो मेरा बच्चा करता नहीं, तो ऐसे दबा के आप रखेंगे और बोलेंगे स्टैंडिंग लाइन बनाना है, सेम कॉपी करना है। तो लाइन ये क्या, कौन सा लाइन है, सुनते सुनते बच्चों को ये पता लग जाएगा स्टैंडिंग लाइन है और सेम का मतलब, मतलब एक जैसे। उसके बाद जैसे ए हो गया तो फिर स्लांटिंग लाइन, तो ऐसे बोलना है मामा ने स्लांटिंग लाइन बनाया, आपको सेम कॉपी करना है, स्लांटिंग लाइन बनाना है। तो ऐसे हैंड पकड़ के करना है। उसके बाद कुछ भी, जैसे आप एक सर्कल बनाएंगे तो ये हाथ पकड़ के हर एक ड्राइंग, हर एक चीज़ मैंने atharba को ऐसे हैंड पकड़ के कराया। आज मेरा बच्चा जिस लेवल पर ए टू जेड मैंने हाथ पकड़ के सीखा तब जाके मेरा बच्चा सीखा। मेरा बच्चा खुद से कुछ नहीं सीखा। तो ऐसे एक सर्कल, एक लाइन हमेशा मैं सालों साल भर ऐसे हाथ पकड़ के प्रैक्टिस कराने के बाद मेरा बच्चा सीखा है। तो फिर मैंने मम्मा ने सर्कल बनाया, आपको सेम कॉपी करना है। तो ऐसे सर्कल का कॉन्सेप्ट आ जाएगा, सेम कॉपी करने का मतलब एक जैसे चीज़ों को सेम कहता है, ऐसे समझाते रहना है। तो ये साल भर टाइम लगता है atharba के लिए, बहुत ही मुश्किल था। आपके बच्चे के लिए कितना मुश्किल होगा ये हम नहीं बता पाएंगे, क्योंकि आपका बच्चा कितना समझदार है वो आप जानता है, लेकिन आपको रुकना नहीं है, बस करते रहना है। उसके बाद अभी मैं जैसे जैसे बनाऊंगी ये तो इजी है, फास्ट ऐसे इस टाइप का आप सिखाएंगे और हैंड पकड़ के सिखाएंगे जैसे, तो आप ये नहीं सोचेंगे मेरा बच्चा नहीं कर रहा, वेट जैसे मामा बनाएगा ऐसे आपको कॉपी करना है। तो फिर मैंने जैसे एक स्माइली फेस बना दिया, ऐसे एक आइज़ बनाया, तो उसको मैं बोलूँगी मामा जैसे सेम कॉपी करो। तो ये शुरू में बहुत मुश्किल था, सालों साल लग जाता था, कोई भी काम एक साल दो साल से पहले मेरा बच्चा नहीं सीखता था। फिर जैसे मैं बोलूँगी जो एक ट्रायंगल ऐसे बना लिया, फिर उसका जैसे जैसे मैंने लाइन लगाऊंगी तो सेम कॉपी करो। तो इस टाइप का मतलब धीरे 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 टप करेंगे। शुरू में आप ऐसे standing line, slanting line, sleeping line ऐसे बनाएंगे। तो फिर बाद में मामा ने क्या बनाया, आप सेम बनाओ यहाँ पर। फिर जैसे एक स्माइली बनाया, माउथ बनाया, दूसरा नहीं बनाया। तो इस टाइप का कुछ भी आप बना सकते हो, आप अपना बच्चे के लेवल के हिसाब से बनाएंगे। जब आपका बच्चा जैसे समझदार है उस टाइप का। शुरू में हैंड पकड़ के साल लगा था ऐसे सिखाने में, जैसे मैंने शुरू में atharba को क्या सिखाया था, हैंड पकड़ के सेम कॉपी करना, standing line, slanting line, sleeping line, circle, triangle, rectangle, बस ये सिखाया था, रेक्टेंगल, स्क्वायर, शेप्स। तो ऐसे करके आप लोग भी सिखाइए तो आपका बच्चा भी ज़रूर सीख जाएगा। अभी मैंने एक एप्पल बना रही हूँ, शायद atharba भी ड्राइंग कर लेता है, उतना अच्छा नहीं है लेकिन फिर भी कॉपी कर लेगा। बनाओ जल्दी। तो ऐसे ये सब कुछ मैंने हैंड पकड़ के सिखाया था atharba को। अभी atharba उतना अच्छा खास ड्राइंग नहीं कर सकता, लेकिन जैसे तैसे बना लेता है। मैंने जैसे अभी <laughs> दूसरा कुछ बनाऊंगी, ये नहीं है जे एक ही चीज़ मैं बना के उसको रट्टा लगा दिया तो वो वही करेगा। तो मैं जैसे जैसे करूँगी तो मेरा बच्चा ऐसे ऐसे अभी कर सकता है। उतना परफेक्ट नहीं है लेकिन इतना नॉलेज बच्चों में आ गया जे कैसे करना है, मतलब देख के कैसे कॉपी करना है। तो देख लीजिए कैसे कर रहा है। ये नहीं है जो मैंने जो सिखाया बस हुआ था कि उसका रुका हुआ है, उसका आगे भी हमारा बच्चा जा सकता है। काफ़ी पेरेंट्स पूछता रहता है, यहाँ पर आप थोड़ा सा अच्छा मामा ने थ्री किया इसलिए आप भी थ्री किया, अच्छा तो आपने क्या टू स्मॉल किया और वन बिग, कोई बात नहीं, नो प्रॉब्लम।
बी।
लेकिन ऐसे ही मतलब काफ़ी पेरेंट्स पूछता रहता है जो मैंने सिखाया क्या हुआ था कि हमारा बच्चा रुक जाता है, हुआ था कि सीखेगा आगे नहीं सीखता है। नहीं, ड्राइंग का कॉन्सेप्ट जब imitation करना आ जाता है, आप कुछ भी बना दो तो थोड़ा बहुत आइडिया लगा के बच्चा कर ही लेगा, लेकिन थोड़ा टफ वाला मुश्किल होता है, हर एक बच्चों का ड्राइंग अच्छा नहीं होता है। तो लेकिन atharba कैसे भी करके आइडिया लगा के थोड़ा बहुत कर ही लेता है, उतना खास सुंदर नहीं करता है, लेकिन जो imitation करता है मेरे लिए बहुत है। मतलब कुछ भी, अभी मैं जैसे फिश बनाऊंगी, कोई चिड़िया बना दूंगी, कैसे भी करके मैं बना दूंगी तो मेरा बच्चा बना देगा, तो इस टाइप का है। तो imitation करने का मतलब है बच्चे को समझदारी, अटेंशन, आई हैंड कोऑर्डिनेशन इतना अच्छा इम्प्रूवमेंट और आई कांटेक्ट इतना अच्छा, मतलब उसको ब्रेन का डेवलपमेंट इतना अच्छा होता है तब भी जाके बच्चा हर एक चीज़ imitation करने लगता है। तो अभी atharba को कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं है और atharba को थेरेपी की ज़रूरत भी नहीं पड़ता है। आप थेरेपी करते हो अभी?
नहीं।
नहीं। अभी आप क्या क्या करते हो? मॉर्निंग में उठ के क्या करते हो?
योगा करता हूँ।
मॉर्निंग में उठ के atharba योगा प्राणायाम करता है बस। उसके बाद atharba को पढ़ाई, फिर स्कूल जाना, स्कूल से आके डिनर करना, फिर सोना, फिर वीडियो बनाना, बस atharba की यही रूटीन है। तो atharba की ब्लॉग चैनल पे भी डेली रूटीन का एक्टिविटी मैं दूंगी। अभी थोड़ा सा मेरा तबीयत और थोड़ा सा ठीक हो जाए फिर मैं देते रहूँगी। आप लोग देखते रहिए, सपोर्ट करते रहिए और प्यार देते रहिए atharba को, और दुआ करते रहिए मैं जल्दी से ठीक हो जाऊँ। atharba के लिए मैं ठीक होके atharba को और भी आगे ले जाऊँ, मतलब उसको एकदम हंड्रेड परसेंट मैं रिकवरी कर दूँ। अगर मैं atharba के साथ हूँ तो atharba कर लेगा। तो आज यहाँ तक मैं हर रोज़ सुबह शाम दुआ करती हूँ हर एक पेरेंट्स के लिए, हर एक बच्चे के लिए, भगवान हर एक बच्चे को नॉर्मल लाइफ दे दो और जो मेरा दुश्मन है उसको भी भगवान ऐसे बच्चा ना दो। हर एक बच्चे को, पेरेंट्स को ठीक रखो, सुस्त रखो, तंदुरुस्ती दो और बच्चे के साथ काम करने का मौका दो और बच्चा इम्प्रूवमेंट करे, हमारा बच्चा नॉर्मल लाइफ जी ले। तो इससे ज़्यादा बरकरार हमारे पास कुछ नहीं है। हम यही आशा रखते हैं हमेशा जे हमारा बच्चा इम्प्रूवमेंट कर जाए। तो आज यहाँ तक, नेक्स्ट वीडियो में न्यू एक्टिविटी के साथ फिर आप लोग के साथ मिलती हूँ। Tata, bye bye, thank you so much.
Tata, bye bye, thank you so much.